हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके चैनल SRS Learning में। बेटा ये हमारी मैथमेटिक्स की बेटा फ़िफ्थ क्लास की वर्कशीट है, ठीक है। और वर्कशीट का जो नंबर है, सीरियल नंबर है, वो है 138 138 और जो हमारी डेट है वो है 22 दिसंबर 2020, ठीक है बच्चों। बच्चों आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और लाइक कर रहे हैं, इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। अब हम अपनी चलते हैं वर्कशीट शुरू करते हैं कि to understand and draw Ramanuj magic square के हमें क्या समझना है और जो रामानुज ने मैजिक स्क्वायर बनाया था उसको भी ड्रॉ करते हैं और समझते हैं। सबसे पहले तो ये जानते हैं कि क्या आप जानते हैं आज महान गणितज्ञ श्रीनिवास अयंगर रामानुज की जयंती है, ठीक है। गणित के क्षेत्र में उनके योगदान को हमेशा याद रखने के लिए हर साल 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस नेशनल मैथमेटिक्स डे के रूप में मनाया जाता है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि नेशनल मैथमेटिक्स डे दिसंबर 2020, मतलब हर साल आता है ये, कोई भी सन हो तो ये डेट याद रखनी है हमें कि दिसंबर 22 को। मान इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य लोगों में मानवता के विकास के लिए गणित के महत्व के बारे में जागरूकता को बढ़ाना है। उन्होंने अपने अद्भुत और विलक्षण ज्ञान से गणित के क्षेत्र में कई महत्वपूर्ण योगदान दिए। उन्हें जो गणित का है क्या है, जादूगर माना जाता है, ठीक है। तो क्या है, हमने ये पढ़ा कि जो रामानुज हैं वो क्या है, गणित के बड़े अच्छे गणितज्ञ थे, ठीक है। जन्मतिथि, अब हम आगे करते हैं कि जन्मतिथि में जादू। रामानुज एक महान गणितज्ञ थे। वह अपना अधिकतर समय गणित के प्रश्नों को हल करने में बिताते थे। उन्होंने संख्या को ही अपना मित्र बना लिया था। एक बार की बात है कि वह अपनी जन्मतिथि किसी जगह लिख रहे थे। लिखते लिखते उन्हें अपनी जन्मतिथि की संख्या में एक जादुई दिखाई दिया। आइए हम भी समझते हैं। रामानुज जादुई वर्ग, ये क्या है, ये ये क्या स्क्वायर है, वर्ग है। प्रथम पंक्ति की संख्या को ध्यान से देखें। जो हमारे सबसे पहले तो हमें समझना है कि पंक्ति क्या होती है। अगर हम इधर की साइड चलें, अगर हम इधर की साइड चलें तो ये हमारी रोज होती है, इसको ही हम क्या बोलते हैं, पंक्ति, ठीक है। और हम नीचे की साइड चलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम कॉलम बोलते हैं, जिसको हम स्तंभ भी बोलते हैं। ये आप याद रखें, पहले ये चीज़ हमें याद रखनी कि ये चीज़ क्या है, ये रो है और ये क्या है, ये स्तंभ है, जिसको आप इंग्लिश में कॉलम बोलते हैं, ठीक है। जैसे ये, और डायगोनल का मतलब क्या होता है, विकर्ण, जो आप क्या आते हैं ऐसे चलते हैं, ये वाला, ये विकर्ण है आपका। विकर्ण कौन सा है आपका, ये आपका विकर्ण है, ठीक है, क्रॉस वाला। तो हमें पहले ये पता होना चाहिए। अब हम चलते हैं आगे कि जो रामानुज थे उनकी जो तिथि थी वो क्या थी, 22 दिसंबर अठारह सौ अठासी, ओ सॉरी सतासी, ठीक है। तो कैसे लिखा है इन्होंने, जिनका तारीख का जो दिन था वो क्या था, 22, हमने यहाँ 22 लिख दी। फिर क्या था, उनका महीना कौन सा था? बारह, ये बारह लिख दिया। और उनका जो सेंचुरी थी, साल था, सेंचुरी जिसको बोलते हैं वो था अट्ठारह और साल कौन सा था? एट्टी सेवन, ठीक है। उन्होंने ये आपने इधर देख लिया, ये है। अब संख्या को जोड़ना उन्होंने शुरू किया। उन्होंने अगर ऐसे संख्या को जोड़ी तो इसका जोड़ भी क्या था? आया वन थर्टी नाइन, ठीक है। उन्होंने क्या है फिर जो ऐसे जोड़ा, फिर उन्होंने ये जोड़ा, इसका भी जो आया वो उनका क्या है? वन थर्टी नाइन ही आया। उन्होंने ऐसे जोड़ तोड़ के देखा कि उनका हर बार क्या है, इतना ही आ रहा है, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं कि इस वर्ग के प्रत्येक पंक्ति तथा रो की संख्या को जोड़कर देखें और पता लगाएँगे क्या सभी पंक्तियों तथा स्तंभ में संख्याओं को जोड़कर जोड़ बराबर आ रहा है, इसमें हमें दे रखा है। अब हम जब इसको जोड़ेंगे, ठीक है, तो हमने अट्ठासी, सत्रह, नाइन और पच्चीस, जब ने हमने इसको जोड़ा, हमने आपके जोड़ के रख, रख रखा है, तो जब इसको जोड़ा तो कितना आया हमारे यहाँ पे नाइन आएगा, ठीक है। और फिर ये क्या है दस और ये एक का हिस्सा लगा तो ये क्या है thirty nine, one thirty nine. हमने क्या हमारा जो हमने हर बार जोड़ा ये क्या है वन थर्टी नाइन। हमने ये आपके लिए पहले से जोड़ रखा है, इसमें क्या आया था ये भी वन थर्टी नाइन आएगा, ये भी वन थर्टी नाइन आएगा, ठीक है, ये भी वन थर्टी नाइन, इसको आप जोड़ सकते हैं, ये सारे क्या है वन थर्टी नाइन ही आएंगे। मैंने आपको एक तो करके दिखा रहा तो एक मैं ये वाला करके दिखाती हूँ, ठीक है। बारह, सत्रह, चौबीस और एट्टी सिक्स, ये सारे वन थर्टी नाइन ही आएंगे, एक सौ उनतालीस। अब जब हमने इसे जोड़ा, कैसे जोड़ा, छः और चार कितने होते हैं दस, सत्रह और ये क्या हो गए उन्नीस, नौ हासिल लगा एक, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच और आठ कितने होते हैं तेरह, कितने आ गए वन थर्टी नाइन। तो ये सारे जब आप जोड़ेंगे तो ये वन थर्टी नाइन ही आएगा, ठीक है। अब ये हमारा पूरा हो गया, ये वन, ये सारे क्या है वन थर्टी नाइन सारे, और ये भी कितने आएगा वन थर्टी नाइन। अब हम चलते हैं इस वाले पे। अब क्या है कि वर्ग के वर्ग वर्ग क्या वर्ग क्या होता है जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती है उसको वर्ग बोलते हैं, स्क्वायर बोलते हैं। वर्ग के विकर्ण जिसको सैलेंट मतलब जो, जो टेढ़ी लाइन होती है कि संख्या को जोड़ा, जब हमने इसको जोड़ा तो ये भी क्या वन थर्टी नाइन आया। अब आप बता सकते हैं कि दूसरे विकर्ण की संख्या को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, दूसरे विकर्ण की संख्या क्या है ये वाली, ठीक है। इसमें कौन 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 संख्या आएगी उन्नीस, कौन कौन सी आ रही है उन्नीस, एक मिनट, उन्नीस, ये वाली आ रही है उन्नीस, चौबीस, नौ और एट्टी सेवन, इसको जोड़ते हैं हम। अब देखो नौ और चार कितने होते हैं तेरह, ठीक है, यही है ना, उन्नीस चौ उन्नीस चौबीस नौ और एट्टी सेवन, दोबारा से जोड़ते हैं एक बार। चलो अब क्या है नौ, नौ और सात कितने होते हैं हमारे नौ और सात कितने हो गए हमारे? सोलह, ठीक है? सोलह और चार कितने होते हैं? बीस। बीस और नौ, उनतीस। नौ हासिल लगा दो। दो, तीन, चार, ठीक है? आठ आठ और दो, दस। दस और एक ग्यारह ग्यारह और दो तेरह, कितने आ गए? वन थर्टी नाइन। तो हमारा जो ये डायगोनल का मतलब ये ये जो आया है, इसका भी कितना आया जोड़ वन थर्टी नाइन, ठीक है? ये हमने, ये आप बेटा अपने आप घर पे करके भी देखना। अब चलते हैं आगे वाले बॉक्स पे कि वर्ग के चारों कोने में आने वाली संख्या, मतलब ये वाली संख्या, ये वाली संख्या, ये वाली संख्या, ये वाली संख्या के जोड़ का पता लगाई, लगाते हैं। कितना है? बाईस, एट्टी सेवन, उन्नीस और ग्यारह। इसको जोड़, जोड़ेंगे। क्या वर्ग के बीच में आने वाली चार संख्या चार संख्या कौन सी? ये वाली जो पीले उससे हो रही है, के कोनों की संख्या आपस में बराबर है, तो हम इनको जोड़ते हैं दोबारा से। देखो बाईस, ये वाली, ये वाली, एट्टी सेवन, ये और ये, ग्यारह और उन्नीस, इनको जोड़ना है, और ये वाले सत्रह, नौ, चौबीस और एटी नाइन। अब हम इसको जोड़ते हैं, कितना आता है? ये कितने हो गए? दस, दस और दस और नौ, उन्नीस, नौ हासिल लगा एक, ठीक है। ये कितने हो गए? आठ, आठ और दो दस, दस और एक ग्यारह और तेरह, ये कितना आया? वन थर्टी नाइन इनका जोड़। अब इनका देखता है, देखना है कितना आता है। ये कितना है? सात, नौ, नौ कितने होते हैं? अट्ठारह, ठीक है। अट्ठारह और चार कितने होते हैं? बाईस, बाईस और नौ कितने होते हैं? उनतीस, नौ हाथ से लगा दो, अब कितने हैं? दस, ये भी कितना आ गया? वन थर्टी नाइन। तो इन सब का जो हमने जोड़ी तो इनका भी क्या आ गया? वर्ग के चारों कोणों की संख्या का जोड़ भी कितना है? वन थर्टी नाइन, एक सौ उनतालीस, और जो वर्ग के चारों जोड़ी उनका भी क्या आंसर आया? वन थर्टी नाइन, ठीक है। तो ये सब का जो आंसर आया गया वो कितना आ गया? वन थर्टी नाइन। इसको आप करके भी बच्चे देख सकते हैं। अब चलते हैं आगे। अब है कि अब नीचे दिए गए वर्ग में दिए गए निर्शा निर्देशक अनुसार आप एक जादुई वर्ग बनाइए। अब हमें क्या है, एक जादुई वर्ग बनाना है। जिस तरीके से अब हमें लिखते जाएंगे, मैं आपको समझाती जाऊंगी। पहले इसमें क्या करना है, डेट लिखनी है। कोई भी जो भी आपकी डेट हो वो लिख लें। जैसे मैं एक डेट ले लेती हूँ। डेट क्या है यहाँ पे तीन, तीन है। फिर मंथ क्या है आठ, और कब पैदा हुए हैं उन्नीस सौ अस्सी में, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पे लिखा है ईयर में से एक घटाना। ईयर हमारा ये वाला है, हमें प्लस करना है। जब प्लस करेंगे अस्सी में एक इक्यासी। अब है यहाँ पे इस मतलब इसमें सी सी वाले में जो हमारी सेंचुरी होती है उसमें से एक घटाना है। जब एक घटाएंगे तो क्या था, यहाँ पे उन्नीस था, तो यहाँ पे क्या आएगा अठारह। इसी तरीके से हम करते जाएंगे। मैंने यहाँ पे करके रखा है जीरो छः, ठीक है। अब क्या है मंथ, मंथ में से हमें दो माइनस करना, मंथ कितना था आठ, दो माइनस कर देंगे छः आ जाएगा। दिन में दो प्लस करना है, तीन था तो पाँच आ जाएगा। ईयर में दो प्लस करना है, एट्टी टू आ जाएगा।
और सेंचुरी में दो कम करना है तो सत्रह आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही सेंचुरी में एक बढ़ाना है तो बीस आ जाएगा, ईयर में एक घटाना है तो सेवेंटी नाइन आ जाएगा, और यहाँ पे मंथ में दो, ये मंथ में एक बढ़ाना है, तीन थे तो चार आ जाएगा और यहाँ पे सात आ जाएगा, ठीक है। जब आप इनका जोड़ करके देखेंगे, ये क्या है, आप इनको अलग भी कर सकते हैं, पार्टीशन भी कर सकते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है। ये बन गया आपका स्क्वायर, ठीक है। और जब बच्चे आप जब जोड़ेंगे इनको, ठीक है, जो जब जोड़ेंगे तो इनकी संख्या जो आएगी वो 110 आएगी। कहीं से भी जोड़े आप, ये भी 110 आएगा, ये भी 110, ये भी 110, ये मैंने करके देख रखा है, और ये भी क्या 110 आएंगे, ये सारे 110 आएंगे। आप एक करके भी देख सकते हैं, जैसे तीन, आठ, नौ और अस्सी, ठीक है। इसको जब आप करोगे तो क्या आएगा, ये उन्नीस है, ठीक है। आठ और आठ और तीन कितना ग्यारह, ग्यारह और नौ बीस, हासिल बीस, और ये देखो ये कितना है हमारा नौ, आठ और तीन ग्यारह, बीस हासिल लगा दो, ठीक है, हासिल लगा दो, यहाँ पे हासिल लग जाएगा दो, ये ये कितने आ जाएंगे एक सौ दस। ये तो आप ये अपने आप करके भी देख सकते हैं। आपका ये जो स्क्वायर है ये है, ठीक है। यहाँ पे स्पेस की कमी है, अगर मैं इसको मिटाऊंगी तो फिर से हो जाएगा। तो ये आप करके देखिए, हर किसी का स्क्वायर आप ये चाहे डायगोनल कर लें चाहे ऐसे कर लें, इनका जो आंसर आएगा वो 110 ही आएगा, ठीक है बच्चों। तो ये आपका स्क्वायर है, आप भी बना सकते हैं इसको निर्देशक को देख देख के। पहले यहाँ पे आपको मंथ लिखना है कि आप कौन से, मतलब कौन से दिन पैदा हुए हैं। ये मंथ है आपका, ये आपका सेंचुरी, जैसे आपका आप पैदा हुए हैं, आप पैदा अगर हुए हैं 2005 में, तो यहाँ पे आप लिखेंगे बीस, यहाँ पे लिखेंगे पाँच। इस तरीके से आप अपने आप भी कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। अब ये और पढ़ लेते हैं कि बच्चों को भारत के कुछ और महान गणितज्ञ जैसे हमारे आर्यभट्ट, शकुंतला देवी भी थे, इन पे पर, इन पे फिल्म भी बनी चुकी है। शकुंतला देवी तो फिल्म भी बनी थी, याद करो आप, उसमें वो थी, ठीक है ना, ठीक है तो ये हमारे जो गणितज्ञ हैं, हमें भी इनसे क्या है सीखना चाहिए कि हम भी अपने गणित में, हम जब गणित कभी कब कर सकते हैं, जब हमें हम बार बार उसको क्या है रिवाइज़ करेंगे तो हमें गणित आ सकता है। तो बच्चों ये आपकी आज की बेटा मैथमेटिक्स की फ़िफ्थ क्लास की वर्कशीट है, मुझे पूरी उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी, ठीक है। तो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। और बच्चों जो बच्चे इस वीडियो को में जो ये वीडियो देख रहे हैं और इस चैनल पर नए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। और बच्चों उनका तहे दिल से शुक्रिया जो हमारी वीडियोस देख रहे हैं, इतना लाइक कर रहे हैं, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया, thank you बच्चों। और आपसे यही गुजारिश है कि बच्चों कहीं जाएं तो मास्क लगा के जाएं, दो गज दूरी का ध्यान रखें और कोरोना वायरस से बचें, ठीक है बच्चों। अब मिलते हैं आगे की वर्कशीट के साथ। बाय बच्चों।